ओके, हेलो चैटर्स, माइ नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्टल चैटर। रेंडी ओर्टन ने कुछ ऐसी बात कही है जो कि शाद काफे सारे फैंस के दिल में दर्द देने वाली है समर स्लैम की आउटडोर लोकेशन में डबल लबली फैंस को लाने का प्लान कर रही है तो रैजने गाइस हमको अपडेट दिया जहाँ पर उन्होंने तगड़ा वाला अपनी सर्जरी का स्कार भी दिखाया और यहाँ पर जो लुक का छूपी का गेम तब वही कंट्यून रा क्योंकि स्कारलेट यहाँ पर आती हैं लेकिन स्कारलेट से पहले यहाँ पर आते हैं केमरन ग्राइम्स और Cameron Grimes तो सिर्फ उनको परिशान करने के लिए थे Keith Lee नो उनको यहाँ पर धो भी दिया और Scarlet के आने के बाद Karen Koss हमको सिर्फ स्क्रिन पर देखने को मिलते हैं जो कि यहाँ से बता देते हैं कि उनको Problem Keith Lee से जादा नहीं है उनको चाहिए NXT Championship जो की फिलाल Keith Lee के पास है तो WWE धिरे धिरिन की storyline को आगे progress कर रही है एकदम से इनकी बीच कुछ असा दिखाने रहे कि दोनों आकर एक दूसरे से भड़ गए लेकिन हाँ आने वाले shows पर तो यह चीज़ हमको देखने को मिलने ही वाली है इसके रहाव हमको NXT Tag Team Champions Imperium देखने को मिले जहाँ पर उन्होंने काफी easily यहाँ पर Ever Rise को defeat कर दिया लेकिन गाइस मैच कत्म उनके बाद हमको एक SEC देखने को मिली जो कि अभी से कुछ महीनों पहले WWE Television पर हमको regular देखने को मिलती थी और वो था Undisputed Era का attack काफी time के बाद आपर सारे बंदे एक साथ थे और उन्होंने attack किया Imperium के ओपर इस तरीके से उन्होंने बथा दिया कि Undisputed Era अभी खतम नहीं हुई है क्योंकि भली उनके पास सारी Championship जा चुकी है बट स्टिल WWE शायद उनके साथ कुछ इंटरस्टिंग अभी करने वाली है में इवेंट की बात करें तो यहां पर एक बड़ा ट्रिबल थिट मैश साथ डेक्स्टर लियूमिस वर्सिस तीमूथी थैचर वर्सिस फिन बैलर की बीच और इस मैश में जो भी जीतता उसको सिधा स्पॉर्ट मिल जाता लेडर मैश का और उसके पास ऑपरचुनिटी होती कि वो एनेक्स्टी नॉर्थ अमेरिकन चैंपिन बने अब सबसे जादा इस मैश में डेक्स्टर लियूमिस ने इंप्रेस के है क्योंकि जिस तरीके से वो दोने इस सूपस्टार्स को धोरेते ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर उनको हीरो दिखाने की कोशिश की जा रही है और गाइस एंड में वही हीरो भी बने क्योंकि हम लोगों ने देखा कि जो तिमोथी थैचर है उन्होंने फिन बैलर के उपर सबमिशन मूव अपलाई किया होता लेकिन तब भी पीच्छे से डेक्स्टर लियूमिस आ जाते हैं यहां पर आले की डायरेक्शन के साथ गई और अब डेक्स्टर लियूमिस पार्टिस्पेट करने वाले लेडर मैच में जहां पर उनके पास चैंपिन बनने का भी मौका होगा तो गाईज यह कुछ बड़ी थिंग थी जो कि हमको NXT के शो से मिली बाकि अगर आपको साय रिजल्ट जानने तो वो आपको इस वीडियो के डिस्रिप्शन में मिल जाएंगे और गाईज हम लोग चलते हैं डाइनमैट के शो की तरफ जहांपर शो की स्टार्टिंग में एक बहुती फन मैच सा 10 मैं टैक्टी मैच, बेस्ट फ्रेंड जॉरासिक्स एक्स्प्रेस और औरेंज कैसिडी वर्सिस इनर सर्कल की यहांपर टीम थी बहुत कुछ के आउस इस पूरे मैच भी मसरा था क्योंकि यहांपर 10 बंदे तो आप लोग सोच सकते हैं कि मैच के अंदर क्या कुछ होआ होगा लेकिन मैच के एंडिंग मुमेंट में हमको मैट हार्डी देखने को मिले जो की बहुत ही टाइम से डायमाट के शो से गाप थे और इसी वज़े से डिस्ट्रैक्ट हो जाती इनर सरकल की टीम और इसे का फायदा एंड में लूचा सहरस ने उठाया और उन्होंने अपनी टीम को जीत दिला दी तो यहाँ पर जादा कुछ ऐसा खास बताने के लिए है नहीं लेकिन यह एक फन मैस था जो की डायमाट के शो पर स्टार्टिंग में था जब डार्क ओर्टर के बंदे आ जाते हैं और वो कोडी रोड्स की धुलाई यहाँ पर करने की कोशिश करते हैं लेकिन सेव करने के लिए यहाँ पर आए जैक रैडर और यहीं पर हमको जैक रैडर जो कि अब मैट कारडोना के नाम से होंगे डायमाट की शो पर उनका हमको डेब्यू देखने को मिला और यहाँ पर आकर ना सेवर उनका डेब्यू था बलकि उन्होंने सभी सूपर स्टार्स को सभी बंदों को वहाँ पर तोड़ दिया यह देखने में अजीव इसलिए लग रहा था क्योंकि इससे पहले डेब्ल डेब्ली में हम लोग हमेशा यह कि एडब्ल वाले उनके सांथ वैसा तो कुछ ना करें जैसा कि डब्ल डबली ने उनके सांथ किया था शो के मेंट की बात में तो गयाज यहाँ पर एक बहुत इंटरस्टिंग मैश था टैक्टी मैच टोर्नाइटो टैक्टी मैच और नो डिसक्वालिफिकेशन भी था तो डार्बी एलन जिस तरीके से उनकी आपस में केमेस्ट्री है क्योंकि डार्बी एलन काफ़े जीदा फुर्ती लें तो इस हिसाब से जिस तरीके से जॉन मॉक्स लें उनके सांथ काम कर रहे थे देखने में बहुत जादा मज़ा आ रहा था और गयाज जो मैच का एंड वो तो बहुत ही जादा खतरनाक से था अब आपको बता है डार्बेलन हमें से अपने सांथ जो स्केट बोर्ड लेकर आते हैं लेकिन इस बार स्केट बोर्ड के नीचे टैक्स लगे वे थे काटे लगे वे थे और गयाज उन्होंने स्टॉम कर दिया रहे कि स्टार्क को इनमेट के अंदर वो काफी अच्छा था तो गयाज इस तरीके से पूरा शो भी एंड होता है हम लोग चलते हैं अपनी अगली अपडेट के उपर और गयाज यह जूड़ी है रेटेड आर सुपरस्टार एज से जिसके आपको पताई है बैक्लैश में रेंडी ओर्टन के स अच्छे से रिकवर कर रहे हैं अभी वैसे निशान बहुती ज़्यादा तगड़ा लगने लेकिना आपको पता है टाइम के सांथ-सांथ यह कम हो जाएगा बट यह चीज़ ऐसी है जो कि हमेशा एच को याद रखेगी कि उन्होंने डबल अबली के इंदर ग्रेटेस्ट मैच एवर रेसल किया है अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और गैस यह जूड़ी है दे वाइपर रेंडी ओटन से अब आपको पता है पास्ट में रेंडी ओटन ने एनेक्स्टी की रेसलिंग के बार में कुछ ऐसे कॉमेंट किये थे जहाँ पर उन्होंने का था कि वो रेंडी ओटन ने एका कि जो यंग टैलेंट से यहाँ पर उन्होंने नेक्सटी की बात करी यहाँ पर हमको काफी ज्यदा फॉल्स फिनिशीज देखनी को मिलते हैं और वो सैलिंग के ओपर ज्यादा ध्यान नी देते हैं मतलब जैसे हमको एनेक्सटी में मिलता है है कोई ब परफॉर्म करना बिल्कुल भी ऐसा ही नहीं होते और हर बार जरूर नहीं कि आपको क्राउट की तरफ से रियक्शन चाहिए तभी आपका मैच अच्छा होगा कई बार ऐसा भी हो सकता है कि क्राउट मैच में तदादा इंवेस्टों की वो पूरी अटेंशन दे रहा हो उनके कोई बार फैंस शुप चाप भी चीज को देख रहे होते हैं और उसमें वो अपना थगड़ा ध्यान लगा कि उस चीज को देखते हैं ना कि वो हर बार मूँज से कुछ चिल लाएं ओटन ने आपर यह भी कहा कि जब आपको कोई मूँज पफॉम होता है तो आपको इसको स किसलिंग प्रसंद है शायद वो इस बास से पूरा डिसग्री कर सकते हैं बाकि आपके क्या थौट से रैंडी ओटन के इन कॉमेंट्स के बारे में मुझे आप लोग इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में जरूर बदा सकते हो अगली स्टोर की तरफ बढ़ते हैं और गाई से लिमिटेट फैंस को भी बुला सकें क्योंकि शायद डबल लबली के लिए थोड़ा सा इजी होगा कि आउट्डोर लोकेशन के अंदर वो फैंस को बुला सकें कि परफॉर्मेंस सेंटर आपको पता है एक इंडोर लोकेशन है जहाँ पर शायद वायरस के स्प्लैड होने लेकिन अगर डबल लबली अपने इस काम में सक्सेस्फुल ही तो गैस इस बार समर सुलैम का माहूल आपको बहुत ही जादा अलग देखनी को मिलेगा और गैस इसी के साम अब लोक चलते हैं इन एक्शन फायल स्टोरी की तरफ जो की जुड़ी है रूसेफ से और रूसेफ को शॉक कर दिया जब उन्होंने ये बोला I am done I am done with wrestling I am professional twitch streamer now यानि उन्होंने ये कह दिया कि अब वो professional wrestling से पूरी तरीके से done हो चुके है और अब वो है एक professional twitcher इस बात ने सभी को शॉक कर दिया कोई कि fans यहां पर यह expect कर रहे हैं कि आखर कब किसी दूसरी और promotion के साथ रू रूसेफ की इस बात में काफ़े surprise का कि वो professional wrestling में वापस जाने की सोच भी नहीं रहें और ऐसा भी नहीं है कि उन्होंने ये का कि फिलाल उनका mood नहीं बलकि उन्होंने तो कह दिया I am done with pro wrestling आप क्या रूसेफ इस बात को सच में मीन करते हैं या फिर उन्होंने बात ऐसी हवा कि आपको मारे चैनल पर सी तरह से प्रो रैस्लिंग से जुड़ी सारी बात जानने को मिलती रहें तो सी यूगाइस इस मैं नेक्स वीडियो